जो इंडिया के प्राइम निस्टर है भारत के प्राइम निस्टर है वो प्रो मुस्लिम है इन्होंने बुकाइदा तोर पे स्टेटमेंट दिया कि आज तक छेतर साल में कोई भी इंडिया का लीडर कोई भी प्राइम निस्टर ऐसा नहीं आया इतना प्रो मुस्लिम नहीं आय आपके जो खुशीद साहबे शायद आपके यहां जाने वाले थे ना हमारे यहां तो चार दिन रहे गए छे घंटे के लिए आपके यहां जाने वाले थे टाटा वाई-बाई कर दिया पाकिस्तान को हमारे यहां चार दिन रहे गए मैं और तो मुझे छपाने की जरूरत नही कि मैं आउरत हूँ और मैं भारत की बेची हूँ मैं चांड तक पहुच सकती हो और चांड के कोने पे बना शिफ शक्ति आइपून 15 जो अभी आज लांच हुआ है वो पाकिस्तान में कम अज कम साथ लाख रुपे का होगा कम अज कम हम जो पांच रुपे में लक्स हम जो पां स 750 या कि घृट जो सब्से कि नहीं हम सबसे वह सोचते हैं कि कौन से भूट का चुरण पे पुश्मीना शॉल दिया गया है, फथब्धीता गया है, नटराज की मूर्टी दी गई है, उसके बाद जूट के चपल दिये गए है, उसके बाद फिर जो उड़िन की जो लकडियां आती है, लकडियों की जो पैंसिल आती है, वो दी गई है, बहुत बड़े करप्शन से से क्यांतों कि दो सरे मित्रा जी हैं काफी जयादा है उनका एक इंटर्वियु मैं देख रहा था मुझे किसी ने सेंड किया उन्होंने बोला मोडी जो है distracting फो प्रो-मुस्लिम में पाकिस्टान में कुछ होर बताया जाता है आप इसके ऊपर क्या जाए आप भी मुस्लिम है तो आप तो ज्यादा डिटेज से बताएंगी कितना जुलम होते हैं इसके मैं दस डिटेल्स आपको दूगी एकदम बुलेट पॉइंट करके मैं दे दूगी ताके सही अप्रोप्रियेट मैसेज सबके पास जाए वाके में ये बात भारत के मुसल्मानों ने भी बहुत ज्यादा उड़ाया है कुछ ऐसे भारत में पॉलिटीशियन्स और मुसलि नहीं रहे हैं और यही रीजन है कि देखिए भारत के मुसल्मान कभी भारत माता की जै और वन्दे मातरम नहीं बोल पाते हैं उसकी एक बड़ी वज़ा ये है कि कभी भारत के मुसल्मान भारत को दारुल इसलाम नहीं कहते हैं दारुल इसलाम का मतलब होता है हाउज आफ तो वह भारत के मुसल्मान है वह यहां हिंदुस्तान को हाउस ओफ वार के नाम से पुकारते हैं अब मैं आपको बताती हूँ कश्मीर से स्टार्ट करती हूँ ठीक है पहले कश्मीर में क्या था जब तक मोदी जी की सरकार नहीं आई थी तब तक क्या जबान लड़कों के अब वहां जी ट्वेंटी की समित होती है अब वहां बहुत सारे कॉंक्लेफ होते हैं तो यह एक बहुत बड़ा चेंजे आया है बहुत सारे इंफर स्ट्रॉक्टर चेंजेश हुए हैं अब मैं आपको बात करती हूँ कि जैसे ही भारत के प्रदान मंत्री ने ओथ लिया थ और भारत के वो प्रदान मंत्री बने थे श्री नरेन दामोदर्दास मोधी उन्होंने सबसे पहले ये बात कही थी कि मदरसे में बच्चों के एक हाथ में कुरान है तो दूसरे हाथ में कंप्यूटर दे दो क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मुसल्मान पसमानदा भी आगे आए दूसरी चीज उन्होंने कि योजना निकाली थी शादी शगुन योजना जिसमें शादी शगुन योजना में क्या है कि जो भी बेटियां ग्राजवेट कर रहे हैं उनको 51,000 रुपए आगे की शिक्षा के लिए उनको रक्म दी जा रही है केंद्र सरकार की तरफ से भारत क चीज बुनाई करते हैं तो इसलिए इस बात को ध्यान में रख करके कारिगर योजना उन्होंने निकाला पांचवी चीज मैं बता रही हूं कि उन्होंने एक योजना निकाली सीखो और कमाओ जिसमें 75% employment का हक उन्होंने मुसल्मान बच्चे और बच्चीयों को दिया है उ हलाला के लिए मैं हर हफते दिली दोड़ते रहती हूं उसको भी बैन करने के लिए हज कोटा यही हमारे खुर्शी साहब जो हैं सौदी अर्विया के बात्शन हैं उनके साथ एक बहुत अच्छा सा मेमोरंडम को साइन करके हमारे भारत के प्रधान मंत्री जी ने तमाम महि ले करके आएं और हज की यात्रा को बहुत नौर्मिलाइज किया नौवी बात मैं आपको बता रही हूं कि पंद्रा सो साल के बाद मुस्लिम महिलाओं को यह अधिकार दिया गया कि वो हज यात्रा अकेले भी जा करके कर सकती है किसी मर्द की उनको जरूरत नहीं है क्योंकि यहां भी यह चीज अलौर नहीं है नाजिया जी थोड़ा सा इंटरनेट का इशू था आपने यह तो यह चीजें सारी डिसकस की आपने बात की कि इतनी इस तरीके से स्कीम्स जोंसी है वो लांच की गई इंडिया के प्राइम निस्टर की तरफ से आपने यह चीजें अगर हम बात करें सौधिया की तो सौधिया के साथ जितना मेगा प्रोजेक्ट एक लांच किया है इंडिया के प्राइम निस्टर ने वो भी इसलामी कंट्री है इसके लावा अगर हम एरान और अफगानिस्तान की बात करें एरान और अफगानिस्तान के साथ जिस तरीके से relation है वो भी सब के सामने है ये चीजे और इवन तुर्की में जब अर्फिक आया तो वहां पर भी help के लिए जो उनसा है वो proper टीम में बेजी गई इवन mission दोस्त एक launch किया गया अभी एक और मुराकों में जो अर्फिक आया है वही उसको लेकर भी announce किया गया है help के लिए तो ये चीजें अब सब के सामने सिर्फ इंडिया वालों के सामने बारत वालों के सामने नहीं बलके पूरी दुनिया के सामने आ रही हैं तो क्या कहेंगे international level पे भी जो image एक build करने की कोशिश की गई या पाकिस्तान में जो चीजें हमें बताई जाती रही देखें जो हमें बताया जाएगा दिखाया जाएगा हम तो वही समझेंगे जब तक हम उसके ओपर research नहीं करेंगे जब तक हम उसके ओपर थोड़ा सा detail में नहीं देखेंग है हर रोज सुबा उठ करके सबसे पहले यह सोचते हैं कि कौन से जूट का चूरन हम बेच सके ठीक है किसी यही रीजन है कि पाकिस्तान इसलामिक देश होते वे आज कहीं नहीं दिख रहा है बत से बत्तर हालात है भीक मांगने के हालात है और हिंदुस्तान के मुसलमान जि यहां तो चार दिन रहे गए चे घंटे के लिए आपके यहां जाने वाले ते टाटा बाइवाई कर दिया पाकिस्तान को हमारे चार दिन रहे गए कुछ स्टेट्स के भी उन्होंने विजिट किये हैं हमारे बिजली के लेंदेन की भी बात हो रही है एक बहुत बड़े इन्फास्ट्रॉक्चर ट्रेंड को लेकर के बात हो रही है, definitely हमारे यहार पहले भी सेमी कंडॉक्टर को लेकर के एक प्रोजेक्ट की बात हमारे भारत के परदानमंत्री जी ने उठाया था, और सोलर हब का काम जो है, वो अल्रेडी स्टार्ट हो चुका है, कई गाउं खेडों में भी ऐसा स्टार्ट हो चुका है, अब तो हमारे भारत में गाउं बोल करके कुछ राही नहीं है, बड़े शहर और टाउन हो चुके है, गाउं बोल करके तो कुछ बचाई ही नहीं है, मो और शीद साहब ने अपनी खुशी का इजहार किया है और जाते जाते मैं उस वक्त देली में ही थी जाते जाते भी उन्होंने अपने प्रेस कॉंफरेंस में कहा है कि जितना मुझे जितनी खुशी मुझे भारत आ करके हुई है यह इस खुशी को साहर करने के लिए मेरे पास शब्द नहीं है क्योंकि ये एक ऐसा देश बना है जहां कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं है जहां कोई भी मतलब तफरका नहीं दिखाया गया है उन्होंने कई बहुत वो कोशिश कर रहे थे उनीस्तो पच्पन की बात कहने की पर वक्त की कमी की वज़ा से उनीस्तो में जब साथी अर्विया के Crown Prince आये थे तो नेहरों ने सारे के सारे मन्दिरों पर चदर लगवा दिया था जूटा लाई लाहा का पर्दा लगवा दिया था बैनर चपवा करके तो कु साथी अर्विया के Crown Prince प्रथा को धका कियो वहाँ पर भी अपने संसकार को अपनी प्रथा को अपनी ग्यान को अपनी ग्रंतों को हमारे भारत के प्रधान मंतरी ने दिखाया है अपने अपनी बातों को रखने में भी पूरी की पूरी भगवत गीता संसकार संसकृती दिखायी दी यहां तक के जिस प्लेटी में और जिस प्याले में और जिस गिलास में खाना परोसा गया था सोने और चांडी के प्लेटों में उसमें भी पीपल के पत्ते कमल के पूल और मोर के मोर का पुरा नकश बना हुआ था तो यही बज़ा है मैं आउरत हूँ मुझे छपाने की भरूरत नहीं कि मैं आउरत हूँ पर बना शिप्षक्ति तो उसी तरीके से सनातनी इतनी हिम्मत रखते हैं कि वो अपने पूरे सनातन धर्म को present करके दिखाए कि हम यह हैं अगर आपको सुईकार है तो वेलकम नहीं सुईकार है तो कोई बात नहीं है आज ये पूरी दुनिया हमारे भारत के परधानमंत्री उनकी पूरी टीम इस भारत के नागरे और G20 समय को मुझे लगता है कि आने वाले सौ साल में भी नहीं भूल पाईगी इतिहास रचा है भारत के परधानमंत्री ने इस G20 समय को एसा ही है और खास तोर पर अभी ही मैं कुछी टाइम पहले न्यूस देख रहा था कि प्रापर जो गैस्ट आए थे जी टॉन्टी में उन्हें जो गिफ्ट दिये ग पश्मिना शॉल पकवदगीता तिया गया है नुट राज को टी गई है उसके बाद जूत कर चबपल दिये गये हैं उसके बाद पिर जो उडलिं ऑटिंग की जो लगडियां आती है लगडियों कि जो पेंसिल आती है वो दि गई है तो जितने हमारे और queremos off of भारत ने बहुत सा फाइदा लिया एक तो अपना इमेज साफ्ट इमेज गया उसके लावा बड़ी बड़ी डील्स हुई है इसके लावा जो मैं में चीज समयता हूं उनका कल्चर पूरी दुनिया की पावरफुल कंट्री तक जा पहुंचा है आलवेड़ी भी मुझूद है लेकिन अब जो उनसा प्रापर जा पूंचा है नाधिया जी एक और खबर है आपने मैं चाहता हूं इसके ओपर भी हम डिसकेशन करें अब से ये आज ही आईफून फिफ्टीन लांच हुआ है और वो मोस्ली मेड इन इंडिया है पहले हम देखते थे मेड इन चाइना या इस त्रीके से जिस त्रीके से अब मेड इन इंडिया प्रोड़क्स जो उनसी है पुरी दुनिया में फैलती जा रही है हास्तोर पे अगर चाइना की बात करें तो चाइना इस चीज़ को लेके बहुत परेशान हो चुका है क्या कहना चाहेंगी आप देख्यें कौन पavorिशान हो रहा है कौन परीशान नहीं हो रहा है इससे तो हमें कोई मतलब नहीं है हम तो अपने फॉकसं़ पर हैं हम अपने फौकसं़ पर भारत बहुत तश्चास्पोल है ऑब ऑर आगे जाना है अभी रॉड़ल बहुत लंबी है अभी आसमान छूना अ अभी जो है ना यह तिरंगा जंडा, अभी तो चांद पर गया है, लहराया है, सूरज पर लहराएगा, उसके बाद वेनस पर लहराएगा, हमारे सोच बहुत आगे है, हम हमेशा कहते हैं कि हम कलपना नहीं करेंगे, हम सपने नहीं देखेंगे, तो हम उचाईयों को यह कैसे, मेरे लिए बहुत बड़े पक्र की बात है, कि अब हमारे यहां, हमारे इस भारत की धर्ती पर, Made in India की चीजें, विदेश जा रहा है, विदेशी लोग लेकर जा रहे हैं, कह रहे हैं कि हमें दीजिए, हम अपने देश में इसको इसको इस्तमाल करेंगे, हालिया मे ग्रीस को आपने देखा तब वो आये थे, यूपी आई का पूरा, उन्होंने मेमोरंडम करके, उन्होंने बाइलेटरल रिलेशन किया, तो फ्रांस को देख लो, आप तो उसी तरीके से आईपोन भी हमारे भारत का है, आईपैट जो हम लोग यूज करते हैं, वो भी हमारे बचेगा, और मैं आपको बनादू, अभी आज ही, मैं आज ही मैं इसी आईफून के ओपर वीडियो मतलब इस जो न्यूज है, इसके ओपर वीडियो पब्लिक रेक्शन लेक्शन लेक्शन लेकर है, और मुबाइल मार्किट में क्या था, उन्होंने ये बोला है, कि आईप पर विडेश की बाइक है, तो बहुत अंतर है, बहुत अंतर है, मैंने कहा न, जिहाद और जीम से जाहिल, तो जहां पर इनका जमकड़ा ज्यादा रहेगा, तो वहां पर तो कुछ होने वाला है नहीं, अच्छा मुझे एक बात बिताईए शोयब, कि पाकिस्तान में तो मदरसे में तो साइंस पढ़ाते नहीं हैं, तो आपके यह साइंट रही है? इसमें कोई शक नहीं और अब हम तो एक प्रापर सेशन करते हैं, मतलब ऑन दी कैमरा जो उसी चीज़ें सामने आती है, मैं आपको बताता चलूँ, देखने वालों को बताता चलूँ, कि अब हम प्रापर एक टीम बनाने वाले हैं, बलके बना चुके हैं, अल्मॉ पाकिस्तान की पबलिक का उतना कसूर नहीं है, जितना के हमारी गोर्मिंट का या उन लोगों का है, जिन्होंने छेतर साल पाकिस्तान में हुक्मरानी की, पबलिक जब तक उन्हें अवेरनेस नहीं होगी, एज्यूकेशन नहीं होगी, उन्हें सच का नहीं पता होगा, वो कैसे आगे बाढ़ सकेंगे नाजिया जी अब हम लोग जाते हैं हम जा के आने वाले टाइम पर प्रापर कमपेंड स्टार्ट करने वाले हैं पूरे पाकिस्तान में ये कमपेंड स्टार्ट करने वाले हैं कि हमें सब से पहले टिकनालोजी पे बात करनी है, सबसे पहले हमें अपने नेबर के साथ, भारत के साथ रिलेशन बहतर करने हैं और यह Great करूँगा मतलब यह कंपेंड करूँगा आप लोग देखेंगे मैं भी मुझे मतलब मैं कर सकूँ या ना कर सकूँ पहले दिन ही रोग दिया जाए लेकिन हम यह स्टार्ट करने वाले हैं नाजिया जी नैदरलंग के पीम उन्होंने भी यू-पी-ई की तरीब की यू-पी- में और वैसे मुबाइल ट्रांसेक्शन में यू-पी-ई पैसा लेने वाले कभी कोई पैसा करता नहीं तो यह एक बहुत बड़ी बात है और सबसे अच्छी चीज यह है कि वक्त बहुत ज्यादा बच जाता है क्योंकि हमारे जितनी भी जो वर्किंग क्लास के जो लोग है अगर बैंक में जाएंगे क्योंकि उनके परिवार वाले दूर रहते हैं तो अगर वो बैंक में जाते हैं वहां पर लाइने लगाते हैं वहां खड़े होते हैं तो इसकी वज़ा से यू-पी-ई एक बहुत बेस्ट और इस वे आया है कि अगर मैं यहां पर बैटी हूं और मेरा बेटा अगर लंडन में है या अमेरिका मेरे तो मैं जust यू-पी-उई कर रही हूं और वहां से पैसा ले रहा और बेसा कट भी नहीं रहा है हम लोग ज़स्ट पॉन से ऐसे इस कैन करते हैं और हम पैमेंट कर देते हैं हमेंati पूरा भारत हो चुका है हमें 카री करनी की जरूरत नहीं होती है कैश हमारे फोन में कैश होता है हम बस स्कैन करके हम पेमेंट कर देते हैं तो यह बहुत बड़ी सुविदा है बहुत बड़ी आसानी है और सबसे अच्छी चीज़ है कि इसमें किसी का पैसा कई पर कोई कटी नहीं रहा है और करप्शन से भी बाद जात कढ़ने की जरूरत नहीं क्योंकि फॉन पे होता है UPI हो जाता है Google पे हो जाता है तो इन सब चिजों से बहुत सारे प्राइम से भी हम लोग जनता जो है वह भारत की बची हुई है और सेक्यॉरीटी की बहुत ज्यादा लार्ज हो गया है हमारे पैसे हमारा धन हमारा दॉलत बहुत बहुत safe हो चुका है बहुत ज्यादा secure हो चुका है भारत थीक है जबर्दस नादिया जी देखें मैं last में यही कहना चाहूँगा कि हम ज्यादा तर topic बलके आलमोस हर एक topic हम cover करते हैं मैं अपनी अगर बात करूं तो वो इंडिया की achievement के हवाले से या जो भी इंडिया पाकिस्तान को लेके कोई news आती है अब तो मैं यह सोचने लगा हूँ कि अगर मेरे जैसा एक आम पाकिस्तानी मेरे जैसा एक आम शेहरी इतनी नजदीकी से यह चीज़ें देख रहा है जितनी तेजी से इंडिया development की तरफ जा रहा है जितनी तेजी से इंडिया चांद पे पहुंचा है क्यों नहीं समझ आती हमारे पाकिस्तान के politicians को क्यों नहीं समझ आती हमारे पाकिस्तान की government को या उन लोगों को जो पाकिस्तान को चला रहे हैं आज भी अगर हम अपनी एगो को अपनी जूठी अना को side पे रखें अपनी गल्तियों को माने और इसके इलावा अपनी जो हिस्टरी है जो हमारा पीछे से माजी है उसके साथ अगर हम लिंक हों अपने रिलेशन बेहतर करें नेबर के साथ तो मैं ये समझता हूँ आज भी हमें जैसे सीरी लंका को डिफाल्ड होने के बार बावजूद भी इंडिया ने बहुत स्पोर्ट किया तो भी तो ह जाएंगे लेकिन बहुत से इस्लामी कंट्री जो रिलेशन बेहतर करने हैं जो मतलब की तरफ जा रहे हैं यह तो पाकिस्तान के मुसल्मान पढ़ते हैं और हिंदुस्तान की मुसल्मान इसको फॉलो करते हैं ठीक है वो तो पुर्शीद साहब को आपके जिन्ना के सार्या लों से क्या मतलब है क्या लेना देना है कोई लेना देना नहीं यह बात तो है ना देजी लेकिन एक बात मैं आपको भी मतलब है कि देखें आपकी अपनी अपिनियन है मेरी अपनी अपिनियन है यहां पर बात करने का मतलब ही होता है कि दोनों की अपिनियन आ गया सके आप बार बार आपने ये बोला कि पाकिस्तान के मुसल्मान और हिंदुस्तान के मुसल्मान मेरी अक्सर हिंदुस्तान के मुसल्मानों से भी बात होती है वो तो बड़ा मतलब ये कहते हैं कि हम लॉयल है अपने कंट्री के साथ अपना बड़ा मुभबत का इजहार करते हैं आपको बरेलवी नहीं, वहाबी नहीं, शिया नहीं, बौध नहीं, या क्रिस्टिन्स नहीं, माइनोरिटीज में तो 14% में ये सारे आ रहे हैं, ऐसे ही हैं, बहुत सारे आ रहे हैं, तो 8% सुनी मुसल्मानों को आप ने ये बीडा उठाया है अपने कंदे पर, कि हम हिंदुस्तान की शान्ती को भंग करेंगे, लेकिन देखिए, योजनाओं का मज़ा लेते हैं, यहां की सुकून शान्ती का मज़ा लेते हैं, पूरा लाब उठाते हैं, बैंक के इंट्रेस्ट उठाते हैं, स्कॉलर्शिप अपनी बेटियों से उठवाते हैं, यहां कि सारी योजनाओं का जितना इंट्रेस्ट होता है, सब कुछ लेते हैं, जितनी योजनाओं आती है, वो कैसे उनको मिल सकता है, उसका भी पूरा प्लैन सेट करते हैं, और फिर साथ साथ, मोधी जी को कैसे डिफेम क करना है, मलाइं करना है, और पाकिस्तानियों को कुछ करना है, वो भी वो कर लेते हैं, यह 8% सुने मुसल्मान, मैं सर्फ एक चीस बोलूँगी, कि आप उनसे पूछ ये, कि अगर आप कुरान के इतने मानने वाले हैं, तो सारे मजार तोड़ दिजी, क्योंकि हमारा कुरान कहता है, और बैंक में जो पैसा रखते हैं, वो पैसा का इंट्रेस्ट मतलीच, अगर आप पके मुसल्मान हैं, अरे मुझे नाजिया को गालियां देने से क्या हो जाएगा, आप अपने अंदर की बुराईयों को अपने मैं को ठीक के जिए ना, हमें गालियां देने से क्या क्या मिलता है, मैं तो वैसी, वैसी भली चंगी हूँ, अब आपका पाकस्तान, पाकस्तान किरकट हार गया, लोगों ने टीवियां उठा करके तोड़ी, सनी डेॉल के घदर मूवी पर, टीवियां पाकिस्तान ने, क्या मिला, कुछ मिला, कुछ भी नहीं मिला, बैसानी डे